एक बिल्ली और लोमड़ी में अच्छी मित्रता थी। वे अक्सर एक साथ समय बिताया करते, साथ खाते, साथ खेलते और ढेर सारी बातें करते। उनके दिन बड़े मज़े से गुजर रहे थे। लोमड़ी खुद को बहुत चतुर समझती थी और जब भी चतुराई की बात चलती, वो बिल्ली को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती थी। बिल्ली को कभी-कभी ये बात बुरी भी लगती थी, लेकिन मित्रता के कारण वह इन बातों को महत्व नहीं दिया करती थी। एक दिन दोनों दोपहर के खाने के बाद एक पेड़ की छांव में आराम कर रहे थे। दोनों में बात चल पड़ी कि अगर अचानक कोई शिकारी जानवर उन पर हमला कर दे तो वे अपने बचाव के लिए क्या करेंगे। बिल्ली बोली,
मुझे तो ऐसी परिस्थिति से बचने का केवल एक ही तरीका आता है, मैं तो वही करूँगी।
यह सुनकर लोमड़ी हंस पड़ी और कहने लगी,
बस एक ही तरीका? अरे बिल्ली रानी, एक तरीके से तुम शिकारी जानवरों से कैसे बचोगी? मुझे देखो, मुझे तो उनसे बचने के हज़ारों तरीके आते हैं। तुम कहो तो तुम्हें भी एक दो तरीके बता दूँ।
बिल्ली बोली,
नहीं, ज़्यादा तरीके जानकर मैं क्या करूँगी? जो मुझे आता है वो अब तक कारगर सिद्ध हुआ है, मैं उससे ही अपना बचाव कर लूँगी।
हाँ, वैसे भी तुम्हें वे सब तरीके सीखने में कठिनाई होगी, अक्ल जो कम है।
यह कहकर लोमड़ी हंसने लगी। बिल्ली को बात बुरी लगी। वह बोली,
जो भी हो, उसी तरीके से मैं अब तक बचते आ रही हूँ। भगवान ने चाहा तो आगे भी ऐसे ही बचूँगी।
तभी उन्होंने देखा कि एक शिकारी कुत्ता उनकी ओर दौड़ता हुआ आ रहा है। दोनों डर गए और सोचने लगे कि अगर उन्होंने फौरन अपना बचाव नहीं किया तो शिकारी कुत्ता उन्हें चीर फाड़ कर रख देगा। बिल्ली को तो ऐसी परिस्थिति में बचाव का एक ही तरीका आता था और उसने वही तरीका अपनाया। फौरन एक पेड़ पर चढ़ गई। हजारों तरीके जानने वाली लोमड़ी सोचती रह गई कि क्या करूँ। शिकारी कुत्ता निकट पहुँच रहा था और लोमड़ी तय नहीं कर पा रही थी कि कौन सा तरीका आजमाए। इतने में शिकारी कुत्ता लोमड़ी के निकट पहुँच गया और उसकी बोटी बोटी नोच दी। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि एक कारगर तरीका उन सारे तरीकों से बेहतर है जो किसी काम के नहीं है। प्लीज़ कहानी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।